पारशिवनी में दो विभागों के आरोप और प्रत्यारोप के चलते एक राशन गोडाउन की खस्ता हालत हो चुकी है।
साल 2015 में महसूल विभाग का खुद का राशन भंडार बनाने के लिए नाबार्ड ग्रामीण पायाभूत सुविधा विकास निधि के अंतर्गत अनाज भंडार निर्माण कार्य के लिए निन्यानवे लाख पचानवे हजार उनतीस रुपए दिए थे। इस भंडार का निर्माण कार्य करने के लिए सार्वजनिक बांधकाम विभाग को ज़िम्मेदारी दी गई थी। वहीं इस निर्माण कार्य के लिए गोंदिया स्थित एम एस सुरेश मोटवानी को इस कार्य निर्माण का ठेका दिया गया। 2015 में इस गोडाउन का कार्यभार शुरू किया गया, जो दो साल में बनकर तैयार किया गया। उसी के चलते यह गोडाउन तैयार होने के पश्चात महसूल विभाग को इस भंडार को सौंपा जाना चाहिए था। इसलिए सार्वजनिक बांधकाम विभाग ने महसूल विभाग को खत लिखकर कार्य पूरा होने की जानकारी दी। वहीं इस गोडाउन को सौंपने की बात दर्ज की, लेकिन इस गोडाउन को महसूल विभाग ने अपने कब्जे में लेने से साफ इनकार कर दिया। वहीं महसूल विभाग ने भंडार बांधकाम कार्य में खामियाँ होने की बात सामने कर इस गोडाउन को लेने से मना कर दिया। लगातार दोनों विभागों में इस विषय पर पत्र व्यवहार किया गया, लेकिन गोडाउन बनकर तैयार होने के बावजूद महसूल विभाग इस गोडाउन को अपने कब्जे में लेने से साफ इनकार करने की वजह से साल भर से मसला सुलझ नहीं सका। जब करोड़ों रुपए खर्च कर सुविधा के लिए बनाया गया गोडाउन आज खस्ता हालत में खड़ा है, जो निरुपयोगी सिद्ध हो रहा है। जब बनाया गया तो उसका उपयोग नहीं होने से करोड़ों रुपए सरकार बिना वजह खर्च कर दिए, जिससे सरकार को नुकसान उठाना पड़ रहा है। 14 मार्च 2019 को बांधकाम विभाग ने काम पूरा किया, फिर भी इस गोडाउन को अपने कब्जे में लेने से महसूल विभाग ने इनकार करने से दोनों विभाग में तनाव पनपा जा रहा है। महसूल विभाग ने गोडाउन कब्जे में लेने से इनकार की वजह खत लिखकर महसूल विभाग ने बताया कि वहां के निर्माण कार्य में बहुत सी कमियां बताई, जिसमें गोडाउन की चारों तरफ वॉल कंपाउंड, पीने का पानी, बिजली, आने जाने का रास्ता, सुरक्षा चौकी और भी सुविधाएं निर्माण किया गया, इसलिए इस गोडाउन को हस्तांतरित नहीं किया जा सकता। वहीं सार्वजनिक विभाग जवाब देते हुए महसूल विभाग को बताया कि जितना एस्टिमेट में कार्य दिया गया वह पूरा किया गया है, जो आपके विभाग ने खामियां गिनाई है वह हमारे विभाग की नहीं है, इसलिए इस गोडाउन को आप अपने कब्जे में ले और अगर निर्माण कार्य करना है तो उसके लिए अलग से छियानवे लाख रुपए मुहैया कराए, उपलब्ध कराने पर निर्माण कार्य किया जा सकता है। इसी आरोप और प्रत्यारोप में आज इस गोडाउन की हालत खस्ता हो रही है, ना ही उपयोग में लाया जा रहा है और ना ही कोई इस्तेमाल किया जा रहा है। दोनों विभाग अपनी अपनी सफाई देने में तुले होने से करोड़ रुपए का निरुपयोग किया जा रहा है, इसलिए वरिष्ठ अधिकारी ने इस समस्या पर ध्यान देने की जरूरत है। वहीं कसूरवार संबंधित अधिकारी पर कार्रवाई करने की आवश्यकता है। पारशिवनी के तहसीलदार वरुण कुमार सहारे ने कहा है कि यहाँ पर अनाज भंडार गोडाउन का निर्माण कार्य हो गया है, पर यहाँ पर सुविधा का अभाव है और यहाँ पर सुविधा निर्माण करना जरूरी है। भारी वाहनों के आने जाने के लिए रास्ता नहीं बनाया गया वॉल कंपाउंड भी नहीं है। सुरक्षा चौकी, पीने का पानी, बिजली की व्यवस्था यहाँ पर करना जरूरी था, जो नहीं किया गया है। इसलिए यहाँ पर पहले सुविधाएं हो, इसलिए इस कार्य के लिए लगने वाली राशि संबंधित विभाग से मंजूर होते यहाँ पर राशन रखा जा सकता है।